सबी दोस्तों का स्वागत है आपके अपने एजुकेशनल चैनल ए रखिलिश क्लासिस फोर यू में अगर आपको वीडियो की स्पीड ज़्यादा लगती है तो थोड़ा सा आप पॉस करके इसको देख सकते हैं इसमें आपको आसानी रहेगी इसको पढ़ने में मैं जो भी पेपर्स अप्लोड करता हूँ अपने चैनल पर उन सभी के जो पीडियेफ लिंक है वो जरूर डाल देता हूँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में ताकि आपको अगर वो पेपर चाहिए तो आप उसको डाउनलोड कर लें और उसको प्रिंट आउट भी ले सकते हैं या फिर पीडियेफ आप उसको डाउनलोड करके आसानी से पढ़ सकते हैं तो आप चाहें तो इस PDF को डाउनलोड कर लें description box में इसकी link दी गई है और वहीं पर description box में link के नीचे ही PDF को डाउनलोड करने का video भी बनाया हुआ है अगर आप से PDF डाउनलोड नहीं होती तो उस video को देख करके आप PDF को आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं जो आपके board की ये answer sheet है, जो board student ने लिखा है और board copy में लिखा है ये board की copy है आपकी तो इसका डालने का main मकसद यही है कि आप इसको देखें और समझें कि आपको board exam में किस तरह से लिखना है जो copy आप देख रहे हैं इसमें आपको ये तरीका बताया गया है कि आपको board exam में किस तरह से answers को देने हैं जब आप board exam में बैठेंगे लिखने के लिए तो उससे पहले मैं आपको एक सला देना चाहता हूँ अगर आप montex smooth flow pin अवलेवल करा सकते हैं इस्टेशनरी से तो वहाँ से जाके ले ले blue color का और black color का blue color से आप सारे answers लिखिए और black color से आप जो है symbols, diagrams भी बना सकते हैं pencil से भी बना सकते हैं और headlines जो हैं और important जो highlights आपको करने हैं वो black pen से करें ताकि आपके अच्छे number आ सकें मैं अपने channel पे सभी boards की paper जल्द से जल्द available कराने की कोशिश कर रहा हूँ और जितनी जल्दी हो सकें सभी boards की papers मैं available करा दूँगा ताकि पूरे भारत के students को आसानी हो कि वो अपनी पढ़ाई को अच्छे से कर सकें और exam time में अपना time waste करें बिना एक ही channel के माध्यम से जितने papers उनको चाहिए वो उन तक पहुँच पाए इस answer seat में आप देखेंगे कि students ने कैसे answers किये हैं और अपने answers को किस तरह से highlight किये हैं किस तरह से underline किये हैं किस तरह से border वेगरा बना करके अच्छे से लिखा गया है ताकि examiner उसको आसानी से पढ़ पाए क्योंकि examiner के पास ज़्यादा समय नहीं होता वो एक seat में अपना time ज़्यादा waste नहीं करता क्योंकि examiner को हर seat चेक करने के लिए पैसे दिये जाते हैं मतलब पर seat के उसको पैसे मिलते हैं ये नहीं है कि केवल वो आपके school का ही चेक करता है वो हर school का चेक करता है बस फरक इतना है कि वो जल से जल कितने seats को चेक कर पाएगा तो उसके हिसाब से उसको पैसे दिये जाते हैं copy चेक करने के लिए तो आप बोर्ड में इस तरह से लिखें कि एग्जामिनर जो है उसको ज़्यादा पढ़ने में परिशानी न हो और आप जो कहना चाहते हैं या जो आप उत्तर लिखना चाहते हैं आंसर लिखना चाहते हैं वो उसको बिल्कुत साफ साफ दिखाई दे और वो तुरन समझ जाए कि बच्चे ने जो भी लिखा होगा वो सही लिखा है एग्जामिनर ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करता किसी भी कौपी को चेक करने के लिए अगर उसको सटीक आंसर नहीं मिलता या उसको सही आंसर नहीं मिलता तो वो नंबर काड़ देता है तो मैं आपको यही सला दूँगा जब भी आप answers लिखें थोड़ा समय जरूर लगेगा लेकिन अच्छे से लिखें और पूरी तरह से साफ साफ और डाइग्राम की जरूरत है वहाँ पे तो डाइग्राम बनाए जरूर अगर उस question में डाइग्राम के बारे में नहीं भी पूछा गया है अगर आपको पता है उसके बारे में कि उसका डाइग्राम आप हाइलाइट कर सकते हैं उस डाइग्राम को आप शो कर सकते हैं एक्जामनर को बता सकते हैं तो आप उस डायग्राम को जरूर बनाए इससे बहुत ही आसानी से आपके जो माक्स हैं वो मिल जाएंगे और आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी इस answer seat की जो question paper है इसमें तो केवल answer है जो question paper है उसकी भी link में description में डाल दूँगा वहां से आप इसके जो question paper को है डाउनलोड कर सकते हैं और उस question paper को पढ़के answers मैच कर सकते हैं तो आपके लिए पूरी facility अब लेवल करा रहा हूँ तो आप बने रहेंगे इस channel पे तो आपको कोई भी दिक्कत नहीं होगी आप comment section में मुझे comment करके बता सकते हैं कि आपको किस तरह की help चाहिए अगर possible होगा तो मैं आपके लिए वो helping hand जरूर बनूँगा और आपकी सहायता करने के लिए हमेशा तत पर रहूँगा मेरे channel पे जितने भी comment आते हैं मैं उनकी reply 100% देता हूँ अगर वो reply के like हैं कोई भी comment करें तो पहले यह सोच के करें कि आपको वाकई में उस comment की जरूरत थी तो ही comment करें और बाकी अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो आप इसको like बटन को प्रेस करना बिल्कुल भी ना भूलें बाद में आप भूल जाएंगे like बटन प्रेस करना तो अभी से प्रेस कर दें आप like को अगर चैनल को आपने अभी तक subscribe नहीं किया है तो subscribe कर लें और bell icon को click कर दें ताकि आपके board से related या आपकी class से related कोई भी वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी notifications आपको automatic मिल जाएगी आपको वीडियो सर्च करने की ज़रूत नहीं पड़ेगी और subscribe करने से आपको दूसरा फायदा ये भी होगा कि आप जब next class में जाएंगे तो वहाँ पर आपको इसी चैनल से फिर से आपको help मिल पाएगी आपको फिर से जो next class में जब आप करेंगे तो आपको उसके लिए भी ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी और उसके question papers model papers सभी तर करें जरूर सब्सक्राइब कर लें आने वाले समय में आपके लिए बहुत ही useful होने वाला है ये चैनल अपने दोस्तों के साथ भी share कर दे ताकि उनकी भी अच्छी खासी help हो पाए और वो आपको बाद में thanks भी बोलेंगे कि हाँ आपने मेरी help करी और मुझे study में जो help मिली वो आपके through मिली है तो अगर आप share करना चाहते हैं इस चैनल को तो जरूर शेयर कर दें अगर आपको लगता है कि ये चैनल useful है आपके जोस्तों के लिए भी तो जरूर करें ताकि उनका भी फाइदा हो पाए और वो लोग भी इस चैनल से जुड़ करके जो जानकारी आप ले पारे हैं वो जा जरूर बोलेंगे या फिर आपको ट्रीट जरूर देंगे कम से कम मैं जितने वीडियो डाल रहा हूं उन सभी वीडियो को फूरी तरह से explain कर सकता हूं लेकिन इतना समय नहीं होता है कि मैं पूरे वीडियो को अपडेट करता रहूं या फिर उसको आपको समझा पाऊं क्यो अलग होते हैं क्योंकि आपके स्टेट अलग हैं तो आपके स्टेट के हिसाब से वहां की कल्चर की जानकारी आपको दी जाती है इसलिए आपका जो स्लेवस है वो थोड़ा सा डिफेरेंस होता है नहीं तो अधर्वाइस आप या फिर NCRT का ले लिए या फिर CBSC का ले ले ICICI CC Board का ले ले जारकरत का ले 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 या फिर UP Board का ले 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 बिहार बोर्ड का ले ले, रास्थान बोर्ड का ले ले, गुजरात बोर्ड का ले ले, किसी भी बोर्ड का question paper अगर आप उठाते हैं, तो आपके syllabus से वो कम से कम 60 to 70% पूरा match करेगा, पूरा match करेगा कोई भी subject, तो आशा करता हूँ आपको ये जानकारी समझ में आ गई होगी और जा लाइक बटन जरूर प्रेस कर दें, दोस्तों के साथ share करना बिलकुल न भूलें ताकि वो लोग भी इस education channel से जुड़ करके फायदा उठा सकें, PDF लिंक हर paper की में provide कराऊंगा, तो आप इस channel पर बने रहें और उस link पर जाकर के उसको download भी कर सकते हैं, और आपको ये भी बता नीट के, REIT के और नवोदे के सभी के papers available करा रखे हैं, मैंने RSCIT के maximum, सभी दोस्तों का स्वागत है आपके अपने educational channel ER English Classes for You में, अगर आपको वीडियो की speed ज़्यादा लगती है, तो थोड़ा सा आप pause करके इसको देख सकते हैं, इसमें आपको आसानी रहेगी इसको करने में, मैं जो भी papers upload करता हूं अपने channel पर, उन सभी के PDF लिंक है वो जरूर डाल देता हूं, description box में, ताकि आपको अगर वो paper चाहिए, तो आप उसको download कर लें और उसको print out भी ले सकते हैं, या फिर PDF आप उसको download करके आसानी से पढ़ सकते हैं, तो आप चाहें तो इस PDF को download कर लें, description box में इसकी link दी गई है, और वहीं पर description box में link के नीचे ही PDF को download करने का वीडियो भी बनाया हुआ है, अगर आप से PDF download नहीं होती, तो उस वीडियो को देख करके आप PDF को आसानी से download कर सकते हैं, जो आपके board की answer sheet है, जो board student ने लिखा है, और board copy में लिखा है, ये board क copy आपकी, तो इसका डालने का main मकसद यही है।